नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज के नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? I hope ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Flipkart Axis bank credit card के बारे में। अगर आप सभी लोगों के पास भी यहाँ पर Flipkart Axis bank credit card है तो यहाँ पर दोस्तों Flipkart Axis bank credit card वाले अपने क्रेडिट कार्ड यूजर्स को यहाँ पर उनके क्रेडिट कार्ड के ऊपर loan जो है वो दे रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास Flipkart Axis bank credit card है तो यहाँ पर आपको loan on credit card जो है वो दिया जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको भी यहाँ पर loan का ऑफर शो होता है आपके Flipkart Axis bank credit card के ऊपर, तो आपको loan लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में समझाऊंगा। और loan आप लोगों को अगर चाहिए तो कहाँ पर जाकर आप लोग loan ले सकते हैं उसके बारे में भी यहाँ पर मैं आप लोगों को डिटेल में समझाऊंगा। लेकिन दोस्तों पहले बता दूं, अगर वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना आप लोग बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। तो यहाँ पर जो भी मैं डिटेल्स यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर वीडियो बनाने के लिए, ये right one India YouTube channel ने दोस्तों यहाँ पर ये वीडियो बनाई है। उन्हीं के बिहाफ पर उन्हीं के दोस्तों यहाँ पर डिटेल्स मैं आप लोगों को शेयर करूंगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको आपके क्रेडिट कार्ड पर loan मिलता है तो आपको वो loan लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो भी आपको loan आपके क्रेडिट कार्ड में मिलता है उसमें आपको आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा ही दोस्तों यहाँ पर लगा दिया जाता है। साथ ही यहाँ पर पूरा आप लोगों को डिटेल समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को आप लोग ज़रूर जो है दोस्तों पूरा देखिएगा। अब दोस्तों अगर आप लोगों को यहाँ पर loan चाहिए आपके Flipkart Axis bank credit card पर, तो loan दोस्तों हमेशा यहाँ पर Flipkart Axis bank credit card वालों को प्री अप्रूव्ड ऑफर के तहत दिया जाता है। सभी क्रेडिट कार्ड होल्डर्स को यहाँ पर loan नहीं मिलता है। बैंक यहाँ पर सिलेक्ट करता है किसको loan देना है किसको loan नहीं देना है। जिनका यहाँ पर ट्रांजैक्शन हिस्ट्री अच्छी होगी उनको यहाँ पर pre approved loan जो है वो दोस्तों दे दिए जाते हैं। तो यहाँ पर आपने अपनी फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक वाली ऐप खोलनी है, अपने आपने अपना एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट करना है, फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का कोई भी loan ऑफर होगा तो आपको वहाँ पर शो जो है वो हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं loan ऑफर की। तो यहाँ पर दोस्तों जो राइट वन इंडिया वाले चैनल वाले दोस्तों जो यूट्यूबर है उनको यहाँ पर तीन लाख इक्कीस हजार रुपये का loan ऑफर इनके एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो Flipkart Axis bank credit card है उस पर दोस्तों यहाँ पर ऑफर जो है उनको यहाँ पर शो हुआ। तो आप लोग देख सकते हैं कैसा लिखाया, just for you now avail loan instantly with zero documentation at सोलह पॉइंट बीस परसेंट पर एनम। यानी कोई भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं होगा क्योंकि पहले से क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड में सारा डॉक्यूमेंटेशन पहले से हो रखा होता है। तो उसके बेस पर तीन लाख इक्कीस हजार रुपये का loan मिल रहा है और सोलह पॉइंट बीस परसेंट पर एनम के हिसाब से इनको यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने वाला है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप लोग जब भी क्रेडिट कार्ड पर loan लेते हैं आपको प्रोसेसिंग फी अलग लगती है, जी एस टी अलग लगता है, तो यहाँ पर आपको अलग अलग चार्जेस लगाए जाते हैं और दोस्तों बहुत ही चार्जेस जो हैं वो ज़्यादा आप लोगों को लगते हैं। तो वीडियो को आप लोग जो है वो ज़रूर पूरा देखिएगा।
तो यहाँ पर दोस्तों आपको अगर loan चाहिए तो यहाँ पर दोस्तों अवेल now वाले ऑप्शन पे टैप करना, जैसे कि इन्होंने करा, इनको तीन लाख इक्कीस हज़ार का loan मिला, ऑफर मिला, तो उन्होंने अवेल now वाले ऑप्शन पे टैप करा और loan ले भी लिया था दोस्तों इन्होंने। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि calculate E M I and amount payable, तो यहाँ पर आपको जितने का loan अमाउंट शो हुआ है कि जरूरी नहीं है कि आपको पूरा loan लेना है, आप लोग कम भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मिनिमम पच्चीस हज़ार का loan ले सकते हैं और मैक्सिमम जो आपको जितने का loan ऑफर हुआ है उतने का पूरा loan आप लोग ले सकते हैं। और एक से दो घंटे के अंदर loan का अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में यहाँ पर ट्रांसफर भी जो है वो हो जाता है। मैक्सिमम दोस्तों loan का जो टेन्योर है वो अड़तालीस मंथ्स का होता है और इन्होंने यहाँ पर अड़तालीस मंथ्स का ही सिलेक्ट किया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं loan summary and account selection, rate of interest सोलह पॉइंट दो परसेंट। यहाँ पर दोस्तों तीन लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये की जो ई एम आई है वो इक्यानवे सौ चौवालीस रुपये की इनकी ई एम आई यहाँ पर बन रही है। अभी यहाँ पर दोस्तों इन्होंने जो है जो अपना loan ऑफर है वो तीन लाख रुपए के लिए लिया, क्योंकि इनको तीन लाख की जरूरत थी तो उन्होंने तीन लाख रुपए का loan ले भी लिया था। तो यहाँ पर तीन लाख रुपए की दोस्तों जब ये loan लिया तो इसकी ई एम आई यहाँ पर इनकी बन रही है आठ हज़ार पाँच सौ बत्तीस रुपये चौरासी पैसे। अब यहाँ पर दोस्तों एक वन टाइम प्रोसेसिंग फी भी आपको लगाई जाएगी, यानी आप लोग loan लेंगे तो आपका जो loan अमाउंट आपके घर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा उसमें एक वन टाइम प्रोसेसिंग फ़ी भी लगाई जाएगी जो कि छः हज़ार रुपये यहाँ पर लगाई जाएगी और उसके ऊपर एक अट्ठारह परसेंट का जी एस टी भी लगाया जाएगा। यानी जितना भी इन्होंने तीन लाख का loan लिया है तो तीन लाख के loan के अंदर दो लाख चौरानवे हज़ार रुपये इनके अकाउंट में आए होंगे, प्लस जी एस टी जो है दोस्तों वो अलग से यहाँ पर इनके अकाउंट में कटकर इनको पैसे जो है वो यहाँ पर इनको मिले होंगे। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इनका दोस्तों अभी टोटल इन्होंने loan पहले लिया था, तो अभी दोस्तों यहाँ पर इनका जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट दिखा रहा है वो सोलह हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि एक्चुअल में जो loan महंगा कितना पड़ने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको पूरा मैं डिटेल में बताऊंगा कि आप लोग देख देखेंगे कि आपको कितना महंगा ये loan जो है वो यहाँ पर पड़ने वाला है। यहाँ पर दोस्तों इन्होंने जो है अपनी दोस्तों एक ई एम आई चार्ट हमें खोल कर दिखाया कि आप लोग देख सकते हैं outstanding amount, principal amount, interest, E M I. तो यहाँ पर दोस्तों आउटस्टैंडिंग अमाउंट जैसे तीन लाख था, फिर दो लाख पचानवे हज़ार हुआ। तो यहाँ पर दोस्तों इनकी जो एक फिक्स ई एम आई जा रही है वो चौरासी सौ अट्ठानवे रुपये की है, जो कि अड़तालीस महीने तक यहाँ पर जाने वाली है। चौरासी सौ अट्ठानवे रुपये फोर्टी एट मंथ्स तक यहाँ पर इनकी रेगुलर दोस्तों ई एम आई जाएगी। तो प्रिंसिपल जो जो भी हर ई एम आई आती है, हर ई एम आई के अंदर जैसे प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पर साढ़े चार हज़ार रुपये है तो उस पर इंटरेस्ट लग रहा है तीन हज़ार नौ सौ चौरानवे रुपये, यानी लगभग चार हज़ार रुपये हर ई एम आई पे इंटरेस्ट लग रहा है। आप लोग देख सकते हैं प्रिंसिपल अमाउंट साढ़े चार हज़ार रुपये और इंटरेस्ट यहाँ पर दोस्तों जो है हर हर महीने चार चार हज़ार रुपये लग के यहाँ पर दोस्तों इनको ई एम आई जो है पे करनी पड़ रही है। यानी जितना प्रिंसिपल अमाउंट है लगभग लगभग दोस्तों उतना ही इनको हर महीने इंटरेस्ट जो है वो यहाँ पर पे करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं चौरासी सौ अट्ठानवे रुपये बहत्तर पैसे की इनकी ई एम आई है जो कि इनको अड़तालीस मंथ्स तक पे करनी है। तो यहाँ पर दोस्तों हम कैलकुलेटर खोलते हैं। कैलकुलेटर खोलने के बाद आप लोग देख सकते हैं चौरासी सौ अट्ठानवे रुपये की जो उनकी ई एम आई थी उसको मल्टीप्लाई करेंगे अड़तालीस मंथ तक, क्योंकि दोस्तों अड़तालीस मंथ्स की इनकी ई एम आई है, चौरासी सौ अट्ठानवे रुपये अड़तालीस मंथ तक इनको पे करने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जब अड़तालीस मंथ से इनकी ई एम आई को कैलकुलेट करा गया तो इनको चार लाख सात हज़ार नौ सौ चार रुपये यहाँ पर भरने पड़ेंगे, यानी तीन लाख रुपये के अमाउंट के लिए इनको लगभग लगभग एक लाख सात हज़ार रुपये नौ सौ चार रुपये इनको यहाँ पर एक्स्ट्रा भरने पड़ेंगे। प्लस जो छः हज़ार रुपये की इनकी प्रोसेसिंग फ़ी कटी थी प्लस जी एस टी कटा था, तो इसको भी यहाँ पर ऐड कर दें तो एक लाख तेरह चौदह हज़ार रुपये दोस्तों आपको एक्स्ट्रा जो है यहाँ पर भरने पड़ेंगे अगर आप लोग क्रेडिट कार्ड से loan यहाँ पर ले लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये है reality Flipkart Axis bank credit card के loan की। अगर आप लोग loan on credit card लेते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों जितने मंथ की ई एम आई करवाते हैं, तो यहाँ पर इन्होंने जैसे अड़तालीस मंथ की ई एम आई करवाई थी तो इनको थोड़ा एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लगा। अगर आप लोग कम ई एम आई करवाते हैं तो आपको इंटरेस्ट भी यहाँ पर कम लगेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इनको एक लाख तेरह हज़ार रुपये करीब यहाँ पर पे करना है प्रोसेसिंग फ़ी यहाँ पर मिला के। तो दोस्तों आप लोगों की क्या राय है, क्या आप इस loan को लेना चाहेंगे, लेना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे, हमारे को आप लोग यहाँ पर comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो ये क्रेडिट कार्ड पे दोस्तों जो loan मिलता है, मैंने यहाँ पर एक्सपीरियंस करा है कि दोस्तों हमेशा महंगा ही होता है। जी हाँ दोस्तों, हमेशा ही महंगा पड़ता है क्रेडिट कार्ड पे loan लेना। तो अगर आप लोग भी क्रेडिट कार्ड पे loan लेने के बारे में सोच रहे हैं कि आपको Flipkart Axis bank credit card की तरफ से ये ऑफर मिला है या नहीं मिला है, हमारे को comment सेक्शन में आप लोग जरूर बताइएगा। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।